आजकल हर brand calling smartwatch के पीछे पड़ा है और एक के बाद एक बढ़िया smartwatch ला रहे हैं budget के अंदर with काफे सारे बढ़िया-बढ़िया features तो ऐसे ही दो पुराने brands है smartwatch की दुनिया में that is noise and buzz उनकी तरफ से एक बढ़िया-बढ़िया smartwatch आई हैं वो भी budget के अंदर calling के साथ boat की तरफ से अभी recently launched boat wave connect और noise की तरफ से थोड़े दिन पहले ये एक smartwatch launch हुई थी noise color fit pulse bus तो ये दोनो smartwatches धाई जार के price range के अंदर launch हुई है और ये दोनों ही काफी बढ़िया feature के साथ आती है और साथ में आपको calling का feature भी देखने को मिलता है तो आज की इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि इन दोनों smartwatches में से आपको कौन सी smartwatch purchase करनी चाहिए बट उससे पहले एक छोटी से request अगर आप हमारे चैनल पर पहली वराया तो चैनल को subscribe करके और अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद वीडियो अच्छी लगे तो like करके जरूर जाना अब चलते हैं अपने difference पर सबसे पहले दोनों के look and feel की बात करें तो मुझे noise color fit pulse buzz जो है वो थोड़ी सी better लगी because उसमें आपको metal frame देखने को मिलता है वहीं अगर हम boat wave connect की बात करें तो इसमें आपको complete plastic body देखने को मिलती है तो design and looks के मामले में मुझे noise color fit pulse buzz जो है वो थोड़ी सी better लगी दोनों smartwatches की display की बात करें तो दोनों में ही बिल्कुल same display देखने को मिलती है 1.69 inch की TFT display और दोनों में ही resolution जो है 240 x 280 मतलब ये देख लो कि दोनों brands ने decide करके बनाया कि एक जैसे display बनानी है बिल्कुल same मतलब कोई difference ही नहीं है और आप bezels पे देखोगे तो bezels पी नीचे की साइड आपको दोनों ही smartwatches में थोड़ी से मोटे Bunun मिलते है और बाकि साइड आपको almost बराबर बेजल देखने को मिलते है यहां तक कि दोनों smartwatches में आपको brightness भी almost similar से देखने को मिलती है दोनों में ही आपको indoor और outdoor में अगर आप visibility की बात करो तो कोई दिखकत ने होने वाली हाँ direction light में आपको shadow अगरा लेने की ज़रूत पर सकती है next जो difference देखने को मिलता है वो मिलता है UI and smoothness में noise की जो smart watch है color fit pulse burst उसमें आपको एकदम smooth UI देखने को मिलता है और noise जो है वो काफी time से improve करता जा रहा है मतलब जैसे जैसे वो नई smart watch launch करता है तो उसका UI है वो और ज्यादा smooth होता जा रहा है वही अगर हम boat की बात करें तो वो भी improve कर रहा है बट उसका still आपको थोड़ा बहुत laggy देखने को मिलता है इसका UI activity के मामले में दोनों ही smart watches एकदम से में हैं दोनों में ही आपको 60 sports mode देखने को मिलते हैं तो आपकी जो खेल कूद है वो अच्छी तरीके से आप track कर सकते हो दोनों ही smart watches में Now let's talk about the biggest highlight of both these smart watches that is Bluetooth calling तो दोनों में ही आपको काफी similar सा experience देखने को मिलता है दोनों की जो calling quality है यानि की speaker quality और mic quality दोनों ही बढ़िया है दोनों में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली और दोनों में एक बहुत बढ़िया feature देखने को मिलता है यानि की जो ring tone है जो smart watch में आपके ring tone बजेगी उसको आप change कर सकते हो मैं तक हल से boat wave connect में थोड़े जादा option मिलते है और noise जो color fit pulse buzz है उसके अंदर आपको 4 option देखने को मिलते है और दोनों ही smart watches को आप vibration पे भी और silent पे भी रख सकते हो बट एक ऐसा difference है जो आपके जो decision है उसको लेने में काफी जदा important role निभा सकता है because noise color fit pulse buzz में एक ऐसा feature देखने को मिलता है जो आपको boat wave connect में नहीं देखने को मिलता noise color fit pulse buzz में आपको call switch को option देखने को मिल जाता है यानि कि अगर आप किसी बंदे से बात कर रहे हो अपनी smart watch के through तो आप call को switch कर सकते हो अपने smartphone पे और उसके बाद smartphone से उस बंदे से बात कर सकते हो तो यह जो option है यह आपको boat wave connect में देखने को नहीं मिलता और यह मेरे हिसाब से काफी important option हो सकता है बट दोस्तो एक ऐसी चीज़ है जो आपको boat wave connect में देखने को मिलती है और noise color fit pulse buzz में देखने को नहीं मिलती जिहां दोस्तो इसका नाम है built-in Alexa इसमें आपको boat wave connect में built-in Alexa देखने को मिलता है यानि कि AI voice assistant देखने को मिलता है वह अगर हम noise color fit pulse buzz की बात करें तो इसमें कोई भी ऐसा option देखने को नहीं मिलता boat wave connect और noise color fit pulse buzz में दोनों में ही आपको raise to wake up फीचर देखने को मिलता है यानि कि अगर आप ऐसे कलाई अपनी गुमाओगे तो आपका smart watch है वह on हो जाएगी तो यह feature मुझे काफी अच्छा लगता है और काफी लोग पूछते भी है तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दो मैं एक ऐसी चीज़े जिसमें noise ने मुझे थोड़ा सा disappoint करा है मतलब जो काम पहले boat करता था या फिर जो बाकी जो smart watch की brand है वह करते थे वही अगर हम noise करने लग जाए तो उसकी जो brand value थोड़ी सी घड़ जाएगी noise ने कल जो application है इसके अंदर थोड़ी वह बग्स देखने को मिलते हैं और उसकी वेज़से smart watch में थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिलती है बाकि अगर हम features अगर आपको यह दोनों ऑप्शन काफी बढ़िया है और इसमें अगर आपको जो metal frame है वह चाहिए और आपके लिए call switch का जो हो वहीं अगर आपको AI voice assistant चाहिए और इसके साथ आपको कोई भी bugs ने चाहिए तो उसके लिए आप boat wave connect यह तरफ जा सकते हो इन शौट आप अपनी preference के हिसाब से कोई भी smart watch को purchase कर सकते हो अगर आपको इनके feature से कोई दिक्कत नहीं है तो आपको जो भी smart watch सस्ती मिले तो आप जो UI है वो मुझे स्मूज चाहिए तो इन तीन रीजन की वैसे मैं noise color fit pulse buzz को ज़्यादा प्रेफर करूंगा over boat wave connect so this was all about boat wave connect and noise color fit pulse buzz I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एन इंफोमेंट ये लगे होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आज तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना अपने सारे दोस्तों को ज़रूर वीडियो शेयर करना and don't forget to subscribe the channel because ऐसे ही इंट्रेसिंग वीडि वीडियो क्ती सीषय को वीडियो कुल सकतरों को जरे को बेंग ये इंग मुआ तो इंग्डियो को आफि में अजेगित कुल से क्ल म कर दएिडिक झाले से आपाले सारे को लGreat कहा इंगर दो मैंगे 然後 भो कि भीडियो कै thinking that शो बेंगर और ऽीडियो किने सत्सक्त्स को बें तो क